यह देखिए गाईज इनकी स्माइल तो मेडम आपका नाम क्या है मेरा ना यसोदा राई यसोदा राई और आप कहां से बिलोंग करती है में दारजी लिंग से तो गाईज आज हम आपको डिखाने वाले है डीप चीज मॉमोस जो डारजी लिंग के रहने वाली हर्ड वर्कर लेडी यसोदा जी अपना एक छुटा सा स्टॉल पे डिफ्रेंट टाइप्स ओव मॉमोस की वेराईटी सर्व करती है तो गाईज डिख सकतो और डिप चीज मॉमोस की मेकिंग शुरू होने वाली है तो किजिए स्टार्ट अब अपना स्टॉल कब से चला रही है मेरा चार साल सिस है मॉमोस की कॉन्तों से वेराईटीस चारू करती है तो दिफ बिफ चीज चीज ग्रेबी और चीज फ्राईज रीम मेकिंग शुरू हो गई है तो यह मॉमोस में कौन-कौन सा स्टफिंग आपने एड़ किया है वेजिटिपल में बीन्ज, क्यारड, कैवीज और पणीद तो यह स्टीम मॉमोस आप घर से बनार के लाती है जी जी सर घर से तयार करके लेके आती हूं यहां से स्टीम करके दे देती हूं तो इसको बनाने में कितना टाइम रखता है दस मिनट से दस मिनट यह देखे गाई यह हमारा मॉमोस अच्छी तरह से फ्राइब हो चुका है और इसके एक सुनारा तलर भी आ चुका है और इसे एक सिल्वर कंटेनर में डाल दिया है और यह कौन सी चतनी है यह मॉमोस का रेट चतनी सर ओके मॉमोस की रेट चतनी यह मियोनी से सर यह होमेट है सर ओके यह होमेट मैवनी सर जी जी सर और इसकी प्राइज क्या है इसका ओन फिप्टी सर ओन फिप्टी इसकी प्राइज है नेट सो रुपे और यह दिखे अभी जा रहा है चीज और यह डीप चीज मॉमस में कितने पीसी जाते हैं? 8 पीसी सर 8 पीसी जाएंगे प्राइजिस के अंदर और आपके स्टॉल के टाइमिंग्स किया है? 5, 5.30-5.30-9.30 तक यहां के टाइमिंग्स है 5.30-5.30 बजे से लेकर रात को और यह भी स्टीमर के लिए जाएगा तो यह स्टीमर में कितने टाइम तक रहेगा? 2 मिनिट तक टेक कीजिए यह वीडियो आपके उन दोस्तों के साथ जो मॉमस के लवर्स है तो मेडम आपके कितने बैबीज है? एक लड़की है एक लड़का है मटब आपके दो छोटे बैबीज है वो पढ़ाई करते है? पढ़ाई करते है, इस्कूल जाते है, ओनलाइन पढ़ाई चलने कौन्सी अक्षा में वो पढ़ते है? लड़की 12 क्लास में और लड़का 7 क्लास में जब यह कॉरोना पेंड़ामिक चल रहा था तो सब स्टॉल भी बन थे राइट अब आपने अपना घर कैसे मैनेज कर लिया था? जैसे जैसे मैनेज किया इसर क्या करें बहुत अपलिप हुआ था उस टाइम में तो पूरा स्टॉल बन था इसके अज़े से बच्चेलों के साथ बहुत मुस्किल से निकाला टाइम तो गैस दीख सकते हो यह है यह सोटाजी जो अपना स्टॉल यह एक चोटा साम के स्टॉल है और यहां पर यह डिफरेंट ताइप्स और मॉमस की वेराइटी सब रती है आप सुड़ट में किते टाइम से रह रहे हो? बारा साल से तो गैस हमारी यह मामस अब श्क्राइब है यह देखे अर तो अनिया बड़ने सॉज़़़गा यह पड़सर टेक्वरट तो यह भी कॉंसा सोस है? यह मैगी का सॉस है मैगी से रिप यह कंदिया की कुटिंग हो रही है यह दिपचे स्वामस दन्या से गानी सिंग दिया जाना है तो यह रेडी हो गया है? रेडी हो गया है यह देखे यह है यह सो डाजी जो डाजी लिंक की रहने वाली है यह दिपचे में अलग अलग विडाइटीज चाफ करती है थैंके थैंके साथ यह है उनका मैन्यो तो यह दिपचे मामस अलमोस्ट डेडी हो गया है तो चलिए इससे ट्राइ करके आपको बटाते हैं के इसका टेस्ट कैसा है तो गाइज यह दिपचे मामस्ट तो गाइज यह दिपचे मामस्ट खाने में काफी लजीज है इसके अंडर दोचा तरकी सब्जियों का स्टपिंग का यूज हुआ है और स्टपिंग में चीज भी गया है और यह खाने में काफी सॉफ्ट है तो गाइज आप यह दिपचे मामस्ट यहां पर सुड़र सीटी में राई मामस में जरूड राई करने के लिए आ सकता हो तो मिलेंग अगली एक फुच जरनी केंडर बाई तो गाइज यह है उनका स्टॉल राई ममो जोकी लोकेटेड है सुड़र सीटी में वेसु एरिया में नियर राहुल राज मॉल और यह सामने है लालभाई कॉंट्राक्टर स्टेडियम आप वहां से इजी लिए स्टॉल पे आ सकते हो तो गाइज अगर वीडियो आपको स्टॉल झाञ टॉल